दोस्तों आज दिस वीडियो रिपोर्ट विच मैं गाल कराऊंगा पारती जंता पार्टी यानिकी BJP दी पंजाब दे विच चोन लड़ाई दी दावेदारी बारे बारति जंता पार्टी जो की किसाना दे आंदोलन जो की लगपग खतम हों दे किनारे है मुख जिडियां मंगा किसाना दियां माल नहीं आगईयां ने उस्तो बाद पंजाब दे विच खुल के विच्रन दे मूड दे विच है आए दिन पार्टी दे विच कई लीडरां दे शामल होंदा सिल्सला जा रही है मंजिंदर सिंग सिर्सा, सरभजीत सिंग मकड अते पंजाब दे साबका डीजीपी सरभदीव सिंग विर्क समेथ तरजना लीडर भी ते कुछ दिना हफ्टना दे विच बाजपा नूँ जोइन कार चुके है तो बाजपा जिस दे कोल एक कदावर लीडर इस वक नहीं है इक चैरा जिसनू कहने है चोणा दे विच उतरन या नितरन लही किसी भी पाप्टी नूँ चाहिदा होंता है मुख मंत्री ओदेदा दावेदार होंता है जबू पाटी कोल ओ नहीं है उस वक्त पाटी दी स्ट्राटजी की हो सकती है कि एके faceless party, baseless party भी मन्नी जा सकती है कि आपा मन्नी भी जे party कोल चेरा नहीं है ता उस दे कोल कोई आदार भी नहीं है कि मैंनों लादा गल्द गल होएगी जे आपा इस तरीक के दा विशलेशन या अंकलन इस समय करना चाहांगे खास करके ओस वक्ट जदों की असी तमाम लीडरा नूँ पार्ति जन्ता पार्टी दे विच जानदा होया वेग साकते है हाला कि हर लीडर दे अलागला कारण हो सकते ने, मंजिंदर सिर्शादी मजबूरियां रही हो सकते हैं सरवजीत मकड कितना किते नुकरे लगे होई सी अपने हिलाके दे विच ओना दी था होर लीडरा नूँ अकाली दे लगे कार रहा सी सो डिस्गरंटल्ड लीडरा दा पार्ति जन्ता पार्टी दे विच जाना सुभाविक है अपनी दावेदारी पुखता उसनों मन दी है उस दावेदारी नों जो की हून अकाली दल दी उस बिसाखी तो बगैर पंजाब नी 117 सीटना होते चोन लड़ेगी जित्थे की उना कूल कैंडिडेट भी शायद इस वक्त तक ना हून सो इस पेड़ चाल दे वीच जेड़ा भी लीडर आ रहे है बीजेपी उसनों अपनी बैंड वैगन दे चड़ा रही है लेगिन एगाल बात एड़ी सौखी या एड़ी सरल भी नहीं है जिनी आपनों नजर आ रही है क्योंकि जे आपा भी ते दिन पार्टी दे बीच तक्री विच काम कर रही है ग्रास रूट या ग्राउंड लेवल दे उते उस दा वरकर आरेस दा वरकर बहुत तेजी दे नाल बिते कई साला तो लगा होया है खास करके उस दौर तो जे में कि मैं पहली वी जिकर एक रिपोर्ट विच की तासी जटो अकाली दल दे नाल ओना दे ड कोचिंग शुरूख कारती सी जिस दी शुरात पामे बीजेपी वलों किती गई दसी जान दी है लेकिन फैक्ट है भी बीजेपी को लिक प्लान है जिस प्लान दे तहत काम हो रहा है इस चीज़ काफी हद तक उस वक जग जाहर हुंदी है जदो आपा बित्ते दिनी जेड़ लीडर बीजेपी दे राल शामल होए ने मंच दे उते खुल के सामने आये ने उना वीच पंजाब दे एक साफका डीजीपी एसस विर्क नू देख दे है सरबदी सिंग विर्क पंजाब दे एक कॉंट्रोवर्शल ते विवादे डीजीपी रहे ने ते इना ता जड़ा प विच होई उस विच की गल कही जिस तो बात की आपा उस विचलेशन ते आमांगे जोकी आज दी इस रिपोर्ट दा टॉपिक है या सब्जक्ट है शायद सानु असी मेधाने जागबाद पुर्णा है असी बेठे जिवे आँ असी बेठे और परन बदशेया हो जाए है अठाड़ीआ मारो देश चाते हला देओ असी या क्यों बेष्ट पेली विच्टे साथ मिम्याम अठ्रावना है असी उसी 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 ना निजाम बनना है असी उसी उसो ना मनजर छेंज करना है तो इसना बैठ के नहीं हुणा है, तो जोज दिसना चाहिता है, ताड़िया ताड़िया चाहिता है, तो इना नाल, पड़े होके, आप खोड़ के चलो, के असी पंजाब गान निजाम बदल के रहांगी, और ये आई है, ते ताहीं सड़ा है, ते होंता फैदा नहीं, कोई फ जड़ा सियासी करण बीते तकरीबन दो दहाक्यां देविच होया है उस सियासी करण दा एक बहुती इंपोर्टेंट सेंट्रल करेक्टर है पंजाब देविच वखवाद खाड़कुवाद दी लंबी चोड़ी लहर रही तकरीबन 12-14 साल पंजाब देज खून खराब दे रहे इस दोरान पंजाब दा जड़ा डीजीपी ज़ादा लंबा समा जो रहावी एक्स्टेंशना इक्तोबादिक लाके उसी केपीएस गिल त पंजाब दे कई IPS आफसर वदे भी फुले भी डीजीपी एसस विर्ख जड़ा है वो बेसिकली महराश्टा काड़तों सी पंजाब दे विच डेपूटेशन ते ले अंदा गया ते लगातार डेपूटेशन दे विच एक्स्टेंशना कार करके बता और IGCRPF ते बहाद दे स कैप्टन अमरिंदर सिंग जिना दे पार्ति जनता पार्टी ना शामल होन ते चर्चे कई महीने पेलना शुरू हो जान देने कई बहुत इकम बीर मुध्यां उत्ते वी नरिंदर मोधी दी तारीफ कैप्टन अमरिंदर सिंग वनों किते जाना जड़ा करतारपूर साब दा जड़ा लंगा खुलता है उस मौके वी उस पवित्तर मौके वी कैप्टन अमरिंदर सिंग दा लगातार कौमी सुरुख्या देश दी सुरुख्या दा राग अलापना जो की आज़ता को अलाप दे आ रहे ने इक कंसिस्टेंसी जो की केंदर दी बीजेपी दी हाई कमांड ते उस सरकार दी सोच देनाल रड़ दी है कैप्टन अमरिंदर सिंग दे उना विचारा ते उना बयाना देविछ दिख सक्दी सी दिख दी रही थे बाद देविछ जो सारी चीज़ा जगज़ाग होगी है वो रणनीतिकार जो की आज तो नहीं बलकी विवादा दे सुर्ख्यां दे विच तकरीबन 15-20 साला तो चलया आ रहा है मैं पहला भी दो रिपोर्टा अलाग अलाग बनाईया ने जिस विच की मैं जिकर कीता है कि इस तरीक के नाल सुमेद सिंग सैनी जड़े साब का डीज़ी पी रह चुके हैं लेकिन उस तो बाद भी उनानों जलील किता गया दिली दे महराश्टा सदन तो किस तरीके नाल उननों चाके ले आया गया जेल विच रख्या गया एक उड़तन जिस तरीके नाल डवेलफ हुई इस दी भी पिशोकड सी यानिकि ओ पिशोकड जिस दे कार बाद दे विच एपी पांडे विजलन्स दे जेड़े नवे बाद दे विच रैक्टर बने उननों सारा दा सारा सेरा बनता गया चार्ज देता गया लेकिन ऐसे समय जेड़े डी जी पी विर्क उस वक्त ओ एडी जी पी सी पहला हुई जी रहे उना को लिक पंजाब दा नू कैप्टन अमरिंदर या ततकाली जेड़े बुख मंतरी सान कैप्टन अमरिंदर उना तक पचान दे विच अदा कितियां उस दौर दे विच ए विवाद एक बहुत बड़े पदर दा विवाद बने ऐसी जिसकी अकाली दल लीडर्शिप ने पंजाब दे डी जी पी य खुल के इए इलजाम डी जी पी एसस विर्क दे उत्ते लगे दोजार साथी जदो चोण अंदी है उस चोण तो पहला भी डी जी पी विर्क उत्ते इलजाम लागने शुरू हो चुके सन ओव इंटेलिजेंस विंग दे मुखी सन ते अकाली दल लगातार होना ते इलजाम ला रहे असी इलजाम लागरे सन वी स्यासी जी जी इंटेलिजेंस है उसनों कठा किता जा रहे है स्यासी इंटेलिजेंस ना मतलब ए है कि केड़े हलके देविच केड़ी पुजीशन किस पाटी दी किमे चल दी पई है इस सारा दा सारा जड़ा ग्राउंड वर्क ते बेस जो कि बेसिकली पॉलिटिक सी इस दे विच पंजाब पुलस दा कोई काम नहीं होना चाहिए सी खुफिया में बाग दा काम नहीं होना चाहिए सी इसे तो बात पंजाब पुलस दा जड़ा सियासी करण सी वह वक्रें लेवल ते गया और टर्निंग पॉइंट सी 2000 चार दे आसपास दा समा को कि इस तो पहला असी जिन्नावी समा देखा बेशकों कि APS गिल दा समा सी, बेशक उस तो बाद कई हो DGP आ है पंजाब दे बिच लेकिन उना ने खुलके इस तरीक के ना सियासी जड़ी इंटेलिजेंस है या सियासी रिपोर्टिंग है अपने पुलिटिक इशारा या सियासी जड़ी थापड़ा सी ओसनू बेशन सिंग वलनों दिता गया सी लेकिन KPS गिल दी का अपना किरदार सी ते ओ बहुत ही सिद्धे होके चले ते कई मौकियां दे होते डिफरेंसिस जड़े सी ओ पंजाब दे डीजी पी यानि कि जो सुपर कॉप सी KPS गिल थे पंजाब दे ततकाली मुखमंतरी बेंसिंग दे विच ओस वक्त भी नजर आए बेशा के दोना ने एक सुर्टा दे विच काम किता थे पबलिकली एस चीज़ों करे पता नहीं लगन दिता गया फिर अंदर कई मुद्यांते मतपेद भी रहे हो सकते ने लेकिन एचीज दोहजार तिन चार तो बात बदल दी है जदों की पंजाब पुलस्दा सियासी करण शुरू हो जन्दा है ते इस सियासी करण दी शुरुआत काफी हाथ तक एसी एपिसोड तो हुन दिये जिस तहर की डी जी पी जड़े रहे होंते ने एसस विर्क उनावलनों 2007 तो पहला लगातार ओस पॉलिटिकल सेंसिटिव इनफॉर्मेशन जो की उनावलनों गैदर किती जा रही सी एक मैं इंटर्व्यू रिसेंटली आखिरी 30 साल किता सी जिस विच की गुरमीद सिंग पिंकी जो की प सुमेज सिंग सैनी दी कुछ रिकॉर्डिंग वी करके उस वक्ते पुलिटिकल बॉसस तक पचाती गई सी तो इस कारण ही सुमेज सिंग सैनी भी काफी गुसे नाल परहा रहा थे बात देविच 2007 तो बाद उसने अपना जड़ा गुसा या बदला के लिए ओ डी जी पी रहे हटाने हैं एंटी इनकंबेंसी ता की सिचुएशन है इस सारियां जानकारियां मन्ने आई जानदा कि उस वक्त कैप्टन अमरिंदर सिंग या फिर कॉंगर्स पार्टी दे नाल डी जी पी पदर तो या पुलस दे हलक्यां चो आ रही सी इस नों लेके बहुत वड़ा बवाल भी मचया शकैता रस्मी तौरते भी होई हैं इलेक्शन कमीशन तक भी शकैता कीतियां गई हैं तुसी मन नहीं सकते कि उस वक्त इलेक्शन कमीशन नों अकाली दलवल भी कही शकैता कीतियां जा रही हैं सी जिस विसकी खुलके डीजीपी विर्क उत्ते गालबाद क फ्रोड दे मुकदमे दिविच गिरफतार करके फिर पंजाब पुलिस महराष्टा से दन दिली तो चाकले अंदी है कई दिन डीजीपी विर्खनू पुलिस कस्टिडी दे विच रखे आ जानदा है जेल भी उनानू जाना पैंदा है बाद दे विच बेल हो जान दी है तकरीबन 10-11 साल बाद फ्रोड़ दा मुकदमा भी कैप्टन अमरिंदर सिंधी सरकार जदो 2017 विच वापस आंदी है मई 2017 विच ओही विजलन्स ब्यूरो जिसने की मुकदमा दर्ज किता होंदा उस वनों केस वापस लेला जाता है जो 10-11 साले केस चल दा है लेकिन हुबिलेशन काफी हाई लेवल दी होई डीजीपी विर्क नों काफी जलील किता गया उस वक्त वो जड़ी किड सी पुरानी किड जिस तहट की कुछ रिकॉर्डिंग ना दी कथत रिकॉर्डिंग आ गया इस चीज दे पर सानू नहीं नहीं जादे इलम है लेकिने कुछ खुलासे है गया जो की कई लेवल ते होई ने ते एक अधार भी परदान करदे ने जिस तो साफ पता लाग दे वी उस वक्त सियासी इंटेलिजेंस गैदर करके अपने पुलिटिकल बॉसेज नो प्लीज करन दे मकसर देनाल पंजाब पुलिस ते उस दे खुफिया विंग यानिक इंटेलिजेंस विंग दी वर्तों या दुर वर्तों जड़ी सी ओ शुरू हुई तो इस रिवायत दी शुरुवात ओ स्कड़ी तो हुंदी है ते ओही जड़ा कॉंबिनेशन है जिस दे विच की कैप्टन नबरिंदर सिंग ते साफ का डीजी पी ऐसस विरकांदे ने जड़ा एक कॉंबिनेशन जो एक स्ट्रेटीजिक कॉंबिनेशन है पार्ती जनता पार्टी लिए यहां नहीं है कि उसको थेंक टैंक नहीं है और जो यह लीडर नहीं है लेकिन अपना जड़ा जमीनी पर दरूते लीडरा दा लेवल रहा है पंजाब दे विच जिनने भी बीजेपी दे लीडर या लीडर्शिप भी ते तकरीबन 24 साल 1997 तो बाद आज तक 24-25 साल जिननी भी लीडर्शिप डवेलप होई है वो एक बहुत ही मिडियाओकर ग्रेड दी लीडर्शिप है उस दे विच दो चार लीडरा नों छाड़के अविनाश राय खन्ना या शाय नहीं लीडर्शिप नहीं सी स्टेटेजी दे पॉइंट ओफ यू नाल बीजेपी दे विच आरेसस दा काम वीते तकरीबन 18 साल तो बहुत ही तेजी दे नाल किता जा रहे थे पंजाब आरेसस दे बहुत इंपोर्टेंट टेरिट्री है जोन है जित्थे की आरेसस इस स्ट इसनों किते भी केरलेसली नहीं ले रही है उसनों हलके दे विच नहीं ले जा रहे है तो आरेसस दे एक अपना लेवल है काम करन्दा एक अपना स्पेस है जिस दे विच ओ बिना रोडा पाई काम कर देने ते ज़ो 2017 दे विच आपा कुछ अजेहियां खबना दी गालवाद दे विच कंसिस्टेंसी आगी पार्ति जनता पाटी दे नरेंदर मोधी जो पंजाब विच आखे कह रहे सी या कैपटन अमरिंदर सिंग जो पंजाब दे विच बतार कॉंगरस दे लीडर कह रहे सी इवन कुछ हाथ तक सुखबीर बादल भी जो गल्ला माता कह रहे सी और स भी पार्टी उस तरीके दा मैंडेट नहीं ले सकती जो कि शायद उस नूँ मिलना चाहिदा सी कटनामदी इस लड़ी दे विच एक थियोरी एवी निकल किया ही जो कि बात दे वी जिदा जिकर भी बहुत प्रमुकता दे नल होया ओ एसी भी वोट खराब ना होबे ते कैप अंदर लिया गलना बाता ने इस दी कदे भी परमानिक था या इस नूँ आपा तस्दीक इस दी नहीं करवा पावाँगे कोई भी नहीं करेगा क्योंकि यह जह कॉंप्लेक्स पॉलिटिकल फैक्टर ने जो कि कदे भी कॉंटिफाई नहीं किते जा सकते लेकिन आज जे अस जीकर सी बड़े इनलाइटन सब्सक्राइबर ने मैंनों सब तो जदा खुशी इस गाल दी उन दिये वी जड़े लोग इस यूट्यूब चैनल नों वेकरे ने ओना जड़ेक्ट नौलेज बेस है उना जड़ेक्ट जानकारी जड़ा बेस है और बहुत मजबूत है मेरे ल अकाली दल ने बेसिकली अपनी सरकार देवक 2009 देवी जड़ेक्ट नों डीजीपी बनाया थे बाद देविच 2012 देवी जड़ेक्शन होंदा है ता परमदीप सिंग इल काली दल वी शामल हो चुके होंदेने मोगा तो इलेक्शन लड़ेने जुगिंदर पाल जैन जड़ा म अपनी गोदी वीच बठान दी कोशिश कार देने क्योंकि जड़ो 2012 देवीच अकाली दल दी परफॉर्मेंस एड़ी चंगी होगी तकरीबन शाच चपंजा मेले जित चुके सी उन्हों लाग रहे सी इसता अपने बूतेते ही साठक मेले ले ले जान दे उन्हों लगया भी होर लीडर पट होते हैं और उस तहत उन्हों ने दो तिन सीटना होते हैं नजाज जिसनों कहन दे कि बाइलेक्शन ली फोर्स किता है जदो कि बहुती कंफर्टेबल मेजोरिटी सी बीजेपी तो बगैर भी काली दल बड़ी स्टॉंग पोजीशन दे वीच सी लेकिन 2014 दे बीचे मोगे दा बाइलेक्शन फोर्स किता जाना है सिर्फ इस वासते कि जुगिंदर पाल जैन नों अपनी पार्टी वीच शामल कर ले जाना है उस तो इस्तीफा दो आए जाना है ते मोगे दे वीच एक दुबारा बाइलेक्शन होंदा है ते ओही कॉंगरस दा जित्या होया विदायक जुगिंदर पाल जैन 2012 दा 2014 दे वीच एकाली दल्दी टिकटे लड़के फेर जित जाना है जदो इस्तीफी बन दी है ता परंदीप सिंग गिल जिसने की 2012 दे वीच लड़ाई लड़ी होंदी है जुगिंदर पाल जैन दे खिलाफ ओखे भी हो जान दे ने परंदीप सिंग गिल जड़ा है वो बीजेपी दे भी शामल हो जाना है अपने पोचिंग कह सकते हैं नहीं कह सकते हैं अपने पोचिंग शुवात किती लेकिन इस पोचिंग तो पहला भी अकाली दल्द जो गिंदर पाल जैन नू स्तीफा दुआ के उसनी पार्टी परंदीप सिंग गिल बीजेपी ना जावे तो फिर क्यों ना जावे ते उस दो ते असी किंतु परंद्टू क्यों करीए लेकिन मैं गाल कर रहा है अशी डीजीपी ऐसस विर्क दी क्योंकि डीजीपी ऐसस विर्क दी जड़ी समझ है जो इस दी सोच दा एक लेवल है यह हाथ मिलानू तयार बरतयार ने तो गल्ला बाता जिडियां पब्लिक डोमेन दे विच आ रिया ने ए वक्रियां ने डीजीपी ऐसस विर्क दा रोल किसी भी अजे है सापका पुलिस अफसर या फिर सापका आईए साफसर बठे रे ने बीजेपी दे विच जोएन करन वाले पुलिटिकल इंटेलिजेंस दे विच जो काम विर्क कार चुके ने उस लेवल दा काम होना नहीं ने किता परंदीप गिल भी उस लेवल दे अफसर नहीं कही जा सकते या उना दी भी समझ होए नहीं कही जा सकती सर्वन सिंग चन्नी जो की सेकरेटरी रहे ने पंजाहाद विच कतर ओ बीजेपी दे भी शामल होए सान कुछ साल पहला होर भी बीजेपी दे जिच बथेरे साब का ब्यूरोक्राइट शामल होए ने लेकिन जो लेवल या जिस पद्दर उते अंदर दी समझ पुलिटिकल इंटेलिजेंस गैदरिंग सियासी पद्दर उते केड़ी सीट उते केड़ेर कैंडिडेट खड़े कारके किमे असी दी जदो मैं मौझूदगी प्रेस कॉंफरेंस दे विच वेखी थे कैप्टन अमरिंदर सिंग देना लो 2005 तो लेके साथ ताक्ता जड़ा कटना चकर सी बादे विच एक समाय अजेहा भी आया सी जदों की 2008-09 आसपास जदो पार्लिमेंट अलेक्शन होंदा था अकाली दल एक चिठी लिखी इलेक्शन कमिशन नों शिकायत किती डीजीपी SS विर्ग दे खिलाफ कि इस वक्त तक माराश्ट्रा दे डीजीपी लगचुके सी है लगण वाले सी जदों शिकायत बाजी आगाती कि अगाली दल ने शुरू कारती किया है कि आजे भी डीजीपी विर्ग जड़े हैगे ने वे सियासी महाल नों खराब कार रहे ने साथे खिलाफ गतिवीदिया नदी चाल रहे ने बताव रिक मानाष्टा कार्टर दा आईयस होन दे नाते भी ले एदा जवाब जड़ा सी और डीजीपी ऐसेस विर्क ने भी दिता उन्हाने भी इलेक्शन कमिशन इंडिया नों चित्थी लिए जिसे विच की दस्या कि उना दे खिलाफ कि इस तरीक के नाल राजसी या राजनेतिक बदलाग हो ली देता है तो ना दे खिलाफ चूटे जड़े केसी फ्रॉड जड़ा केसी और रिजिस्टर किता गया है तो इस तरीक के दिये लड़ाई ब नहीं वर्तना चाहिता है लेकिन इसनों में एक रननीती देता है एक उस तरीक के दी व्योंत बंदी देता है शब्द नों में वर्तना चाहरा है जिसनों कि तुसी थोड़े जा पॉजिटिव लैंड दी कोशिश करे हो यानि कि ओक आग जो की पूरी स्तिथी नों समझ देन जिना ने उना हलाता देविच पहला भी उस खेड नों खेड दया है कैप्टन अमरिंदर सिंग दा तजर्बा पॉलिटिक्स देविच बड़ा पुराना है ते SS विर्क जेड़े की बेशक दो-तिन साल उना ने इस तरीके दे इंटेलिजनस किती ते उस तो पहला भी बहुत लंबा समाम है यह दास्ता में DGPSS विर्क पंजाब देविचो कैट दा जड़ा कॉंसेफ्ट आप हम पहला वीडियो बना चुके हैं उस नों शुरू करन वाले उना अफसरा देविचो संते तकरीबन 200 ते 300 वा एडमिशन यानि कि खुद उना वलो एडमिट किता गया है कि 200 तो 300 अजेहा जड़ा खाड़कू सी जो की पुलस देख बात देविच राल गया काटर देविच शाम हुए उस नों मुडव सेमा जड़ा उस दा किता है उस नों रिहाबिलिटेट जड़ा करन दा काम सी ओ DGPSS विर्क साफका DGPS सरबदी सिंग विर्क ने किता हैं इस अं लेवल दी सोच समझते समर्था रख देने सो जे आज आपाई कि ये BJP को फेस नहीं है चेरे नहीं है इसा फेसलेस पार्टी सो फेसलेस दी गालता कई होर पार्टे नहीं नहीं है क्योंकि बधेरियां पार्टी अपना मुख मंत्री दा उम्मीदवार इस डार्दे कारण य पावेदार पक्खों फेसलेस ही नहीं है लेकिन उस स्तिति देविच BJP जो कि आए दिन अपा अलग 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 चेरे नों अपने पार्टी देविच शामल करके एक महौल बनाना दी क्रियेट करन दी कोशिश कर रही है अपा ए ना मन के चलिए कि BJP ये सिर्फ दखावा कर कर रही है ठीक गल बात है हवा बनान लहीं लोकां देविच प्रबाव देन लही एक इंपक्ट छड़न लही इस सारी गल्ला मता कितिया जा रही है हो सकती है ने लेकिन इस तो इलावा भी देर इनदर प्लान एक प्लान बिहाइंड दे सीन काम कर रहे है उसमों पार आर एस बंदी दे विच साब का DGP SS विर्क जो कि उना दे बहुत करीबी रहे एक दूसरे दे नाल साथ देना या उस साथ नो ने बान दे कारण तो मता एक दूसरे उते खूब लगी हैं दोवा दे उते सो उना हलाता दे विच इस कॉंबिनेशन नो की BJP दे ग्राउंड लेवल द सकती है कि पार्ती जंता पार्टी भी कुछ अजे हे लोक कानू लेके बैटी है कुछ अजे हे स्ट्राटेजिस्ट कुछ अजे हा थिंक टैंक जो की जमीनी पदर उते ग्राउंड पदर उते काफी गेरी समझ रखता है लेकिन हुन इस पूरी दी पूरी स्टिथी नो एक वकरे तरीके ते रॉष्णी नाल वेखन दी लोड़ भी होएगी खास करके उस स्टिथी देविच जदों की पंजाब दा जड़ा चोन दोहजार बाई दी फरवरी दिया चोना है गयाने ओ एक बाई-पोलर कॉंटेस्ट उस तो बाद disgruntled element जिमें की सरब जीत सिंग मकड आये हैगे ने ओल लीडरा नो अपने नाल शामल करके जमीनी हलाता देविच एक बहुती फस्वी ते close fight जिस नो कहांगे जिस विच की जित ते हार दा जड़ा अंतर होएगा कुछ सैंकना ते कुछ हजारा वोटना दा ही हो सकता है उस देविच पार्ति जनता पार्टी अपने लिए की शेर हासल करन दी कोशिश कार सकती है किना शेर ओ टार्गेट कार सकती है उस विचो किना अचीव कार सकती है कैप्टन अमरिंदर सिंग किड़े के वड़े फैक्टर हो सकते ने उना अपने पल्ले की है अपना उ पार्टी जन्ता पार्टी इस वर्ट लग रहा है भी कॉंग्रेस ती तरह ही अपनी टिक्ता नों आखरी मौके तक होल्ड करन वाली ते होर जड़े कैंडिडेट्स नों वेक के ही चोना देविच अपने अमीदवार उतारन वाली पार्टी साबत होएगी जो कि अक्सर कॉंग साब का DGP SS विर्ट ते कैप्टन अमींदर सिंग ते इस पुराने कनेक्शन ते ओस पिशोकर नों थोड़ी नजर कारना चारहा सी जो कि एक अधार मजबूत अधार प्रोवाइड कारदा सानू एस समझन दा या सोचन दा की BGP गुल जे हे लोग हैगे ने जो कि गैरी सिय समझ रख देने ते ओस उते कामक कार सक देने बेशक ऐज़े पार्टी किसानी अंदोलन तो बाद काफी डिस्क्रेडिट हुई है पार्ती जनता पार्टी कैप्टन अमरेंदर सिंग दी एंटीन कंबेंसिंग दा जड़ा बोज है ओ भी अपने मोड़ें दे उत्ते लेके त लेके तो ना पाएगा किते अमरेंदर सिंग दी अपनी जड़ी पंजाब लोग कॉंग्रेस है ते बीजेपी नो भी लेके तो ना पाएगा जे किते इना दी आपस दे विच सांज हुंदी है लेकिन गालो ही है जित्ते हार दा अंतर ही कुछ सैंकड़ा दे विच होना है ओ बहुत बहुत आनवाद रिदेश लखी अनप्लाग देस रिपोर्ट नो वेक खली चुड़े रो नाल लेके एहुजी है रिपोर्ट्स होर अंदार आंगा थोड़े सामने थैंक यू सो मच